नमस्कार दोस्तों स्वागेत आपका चिराक क्लासेज के ओनलाइन यूटूब चैनल के उपर तो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग आसा करता हूँ आप सब बढ़ी होगे तो फ्रेंट्स हाली में असरसी के द्वारा एक एक्जाम करवाए गया ता जिसमें आठाएस लाओ के करीबन बचो ने उसका फ्रेंपिगा तो इस बरती में एक बहुत बड़ा शकेम देखने को मिला हूँ मैं बात करा हूँ यहां पर SSC MTS हवलदार बढ़ती 2004 के बारे में जिसमें एक बहुत बड़ा स्केम पाया गया है ठीक है हुआ क्या यहां पर बिहार के पत्ना जिले के पूर्णिया के अंदर का यह मामला देखने को मिला है जिसमें आप सभी को होता है SSC MTS का जो एक्जाम वहाता हूँ नोक टूबर से यह एक्जाम शुरू वहाता ठीक है लेकिन इसके अंदर में हुआ क्या और इसे एक्जाम के यह इस मामले में तीशेस अधिकारी भी सामिल है ठीक है पूरा क्या मामला में आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ अभी यहां पर बच्चे कुछ बच्चे जिनका पेपर अच्छा हो चुका है और कुछ बच्चे जो कापी दिनों से इस जनकारी two इस वीडियो के अदर देने वाल हूँ तो यह वीडियो पूरा देंगे आपको सारी चाजीचे अच्छे से समझ में आ जाएगी और वीडियो आपको जर्दा भी अच्छा लगे तो वीडियो को 190ser बताने 2C2-2024 के बारे में यहाँ पर सबसे पहले यह नीज कटि परतिया अभ्यारती मिलते है 80,000 रुपे, मतलब एक अभ्यारती के 80,000 रुपे, आप देख सकते हैं, 10 अभ्यारती कितने होगे, 8 लाग के करीबन, अगर इस परकार पूरे दिन 30, यानि 30 इस्टुडेंट परजी सामिल किये जाते हैं, तो आप देख सकते हैं, लगबग 24 ऐसे attempt करता है और इसके जो भी इसमें सामिल है उनको फिस लोग को बना रहे लेकिन कुछ बड़े बड़े यूटूबर है वो अभी वीडियो नहीं बना रहे तो अंसे निवधन करूंगा हाथ जोड़के उसे बोलना चाहूंगा कि आप इने माम लोग के उपर वीडियो बनाईए और बच्चों के आवाज को यानि उपर उठाईए ठीक है ताकि यह बात आगे तक पहुच सके और सरकार इसके उपर कुछ एक्षन ले सके ठीक है तो मैं उन सभी टीचर से कहना चाहूगा आप देखते होगे कि यूटूब के उपर होता क्या है कि कभी कर जब टीचर के आपस में कोई लड़ाई वगेरा हो जाती है तो उसके उपर दस दस बिश बिश वीडियो आ जाते है लेकिन अगर बच्चों के हिट के बारे में बात कि तो इस परकार के वीडियो कोई नहीं बनाता है ठीक है बच्चों के कोई भी आवाज नहीं उठाता है तो मैं उन सभी टीचर से निविधन करना चाहूँगा आप इस मामले को पूरा जोर लगा के पूरा उठाईए और सरकार तक इसकी आवाज आपको बता देता हूँ अगर आप भी अससी जीडी भरती दो हजाद 2425 मतलब जो नई वाली वेकेंसी है अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हो तो यहाँ पर किरन पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकिया सब्जेक्ट वाइस सामाने गयान मैतमेटिक परतक बुक आपके चेप्टर वाइज रेगी परतक बुक को चीशेज पैटन के उपर रेगी और परतक बुक में 2013 से लेकर 2014 यह जतने भी एकजाम होगी उनके सवाल सामिल किएग है और परतक बुक में 2190 प्लस ऑबजक्टिव टाप के किसन मिलेगे वितिस solution के साथ और मातर ये book आपको 125 रुपे में मिलेगी इनकी एक practice book में आती है जो 4 subject और cover करके design की गई है 50 set इसके अंदर भी आपको देखने को मिल जाएंगे ये भी आपके नविंतम pattern के उपर आधा जिता है तो इन सभी book का link description box में दिया वाए जाए पर्चेज कीजिए और अपनी तयारी को और भी ज्यादा बहतर बनाईए ठीक है अब चलते है अपने इस मेंटर के बारे में अब यहाँ पर हुआ क्या सारा चीज में आपको पूरा detail वाई समझाओगा और यह भी बताऊँगा कि इसके answer की जाएगी या नहीं की जाएगी अगर की जाएगी तो कब तक जाएगी होगी ठीक है ध्यान से देखेगा अभी यहाँ पर हुआ क्या कि फर्चिवारा का खुला सा कैसे हुआ पूर्णिया बयार के एक digital के अंदर पर स्थे एमटेश परीक्षा में हर सिप्ट में 10 परजी उमिदवार बेटाई जा रहे थे ठीक है यह सिल्शला परिक्षा शुरू होने के पहले दीन से ही चल रहा था ठीक है आप अंदर अलगा है कि पहले दीन से यह सारा मामला चल रहा था और हर दिन तीन सिप्ट में एक्जाम हो रहे थे तो कितने फरजी उमीदवार बेठाए गे थे तो इस वज़ए से काफी ज़्यादा बच्चे परेशान है जो काफी ज़्यादा मैनत कर चुके इस बर्ती के लिए अब यहाँ पर आगे भी और देखिए इसमें प्लानिंग और भूमिका व्याँनि किस प्रकार प्लानिंग बनाई की थी और क्या-क्या किस-क्या-क्या भूमिका रही थी तो यहाँ पर आप देखोगे तो फरजी उमीदवार को परिक्षा के अंदर पर बेठाने के लिए TCS के करमचारी और एक प्लानिंग ओपिसर की मिली बगत थी यहाँ पर आप देख से थे इन दोलों की मिली बगत की वज़े से यह सारा कांड हुआ है इसके बाद प्लाइंग ओपिसर के इन फरजी उमीदवारों को परिक्षा में सामिल करवाने की जिम्यदारी दी गई थी ठीक है इसके बाद में आगे आप देखिये आगे यापर फरजी वाड़ा कैसे होता था तो फर्जी उमिद्वार को असली उमिद्वार के स्थान पर बेटाए जाता था ठीक है और इन फर्जी वाड़ों के लिए परति उमिद्वार 80,000 रुपे लिये जाते थे आप सोचें 80,000 रुपे लेते थे एक दिन में लगए 24,000,000 के करीबन यहां पर गोठाला होता था इस इसमें कई अन्य लोग भी सामिलते जो इस गिरोग को संचालित कर रहे थे ठीक है अलग से गिरोग बनाया गया था जिसमें टीशेज अधिगारी भी सामिलता अब यहां पर आगे अब देखोगे तो पुलिस की क्या कारवाई हुई है अभी तक पुलिस ने क्या एक्षन ल इस गिरोग काम पहले भी कई परिक्षा में हो चुका था ठीक है यह गिरोग पहले भी अन्य एक्जाम में पेपर आउट करवा चुका है या परजी उमिदवार बैटा था तरह तो यह देख सकते है अगर माल लिजे आप इस एक्जाम में दिये ठीक है और आप माल लिजे पास नहीं होते हैं कोई candidate पास नहीं होता है और आप अगला एक्जान देते हैं हो सकता है उसमें आपके तैयारी बढ़िया हो और आपके साथ यह गोटाल हो जाए तो कितना बुरा होगा इस चीज का अंदाजा लगाईएगा ठीक है अब यहाँ पर गिरबतारियों जाच ऑर इस के अंदर पर फर्जी वाडा 13 compare को पकड़ा गया फर्जी वाडा को पकड़ में आने के पहले यहाँ 11 दिनों तकアससी की परीक्सा तीन सिप्ड़ों में हो चुके थी मतलब 11 दिनों में11 दिनों तो एक्जाम होगा था तीन सिप्टों में एकजाम हो था लगबक 53 सि लीक होने के कारण इस मामले का बांडापवड हो गया इस कारण से यह सामने आया है अब यहां पर आगे देखिए अब आपको अपने राय बताना है कि इसका रे एक्जाम करवाया जाए या पिर आंसर की जारी कर दिजाए आप कमेंट बुक्स में बताओगे तब हमारे को माल बच्चे सभी मिलकर आगर जैसे ट्विटर के उपर केंपेंड करें ठीक है अलक्षे एक माहूल क्रेट करें तब जाकर सरकार के पास यह आवाज पोचकी हमार से जितना हो सकता है हमें यह करेंगे ठीक है और आगे भी आपके साथ रहेंगे और जितने बड़े-बड़े यू और बे मतलबी वीडियो आते हैं उनसे कोई मतलब भी नहीं जाता तो अगर उस पर क्या भी वीडियो बनाए जा सकते हैं तो इसे जो मामला है इसके उपर वीडियो क्यों नहीं बनाए जा सकता तो आपसे हाथ जोड़ की नहीं दने इसके उपर आप वीडियो जुरू बना के अब यहां पर मैं आपको यह बता देता हूं अगर माल लीजे किसी कारणवन्स SSC MTS के आंसर की जारी कर दी जाती है तो यहां पर सी आंसर की जारी होने की कब तक की संभावनाएं है एक सीट के उपर कितना competition कितना जा सकता है ठीक है यह भी मैं आपको बता देता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं इतना आपकी दिन के बाद में इसके आंसर की जारी कर दी जाती है अगर इसकी अंदाजा लगे तो इसका भी च्छाह दिन के बाद में आंसर की जारी हो जाती है लेकिन अभी क्या हुआ है 19 नवंबर को भी एक एक्जाम हुआ था SSC MTS का ठीक है अगर उससे च्छाह दिन पलस आप जोड़े तो लगए 25 या 26 नवंबर तक इसकी आंसर की जारी होने की संभावने है ठीक है और 2024 की बात करें तो 121-126 वाले वित नॉर्मलाइज़ेशन यहां अपने आपको सेफ समझ सकते है ठीक है इसके बाद में अगर आप अपना आंसर की चेक करनाते जाते है सबसे पहले तो हमारे एप्लिकेसन है प्लेश्टोर के उपर आपको मिल जाएंगी चिरा SSC MTS के ना है और यहां पर रेंग चेक कर सकते हैं और इसके साथ आपने आंसर का रिवी भी कर सकते है ठीक है तो डिस्क्रिसट बोक्स में एप्लिकेसन का लिंक दिया हुआ एक किलिक में आप सारा कुछ चेक कर सकते हैं तो आप्ड़ेंड्स आइओफ वीडियो अच्छा लगाओगा और बच्चों को ज्यादा से ज्यादा इसके आवाज उटें, टीचर्स भी आवाज उटें, तब जाके बच्चों का भविशे, मतलब यहाँ पर सही हो पाएगा, ठीका, I hope वीडियो अच्छा लगाओगा, फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो के अंदर, तब तक लिए, जै हिं वान देमात्रूम!